हेलो दोस्तों एक बार फिर स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल सिधारत अलाइन कोची में और हम लोग पढ़ रहा हैं बेस्सी थर्ड सेमिस्टर इलेक्ट्रो मैगनेटिक थेयरी इलेक्ट्रो मैगनेटिक थेयरी का एक और इंपोर्टेंट टॉपिक है जिसका न एक ल्वरॉट्लेस कि वज़े से कितना और इसी में अगर हमें फाइंड करनहों कुल्क ट्रॉम स्ला फ्रम गॉस्ला तो ये भी इसीमें फाैंड हो जाएगा कि गॉसला के according, कुलम्सला का प्रियोग करते हैं, कैसे हमें मिलेगा, तो इसके लिए क्या लिग आना है, कैसे लिग आना है, और कितना लिग आना है, उसके बाद क्या proof करना है, यह हम लोग आज देखते हैं, तो सबसे पहले तो heading हो गया deduction of कुलंप्सला फ्रों गॉसला तो गॉसला से हम कुलंप्सला को फॉइंट करेंगे यह फिर अगर छोटी सेड़ी आती है तो इसी में आ जागा इलेक्ट्रिक फिल्ड दूट वह पॉइंट चार्ज का मतलब यह हुआ कि चार्ज वह बहुत ही कम एरिया में किसी भी पॉइंट पर यह कोई पॉइंट ओ हो गया यहां पर पॉइंट चार्ज है प्लस क्यूब अब अगर किसी पॉइंट ओप है पॉइंट चार्ज प्लस क्यूब प्लेस्ट है तो उसके चार और बनेगा एक इलेक्ट्रिक फिल्ड तो इसके कुछ दूरी पर माल लिया गया इससे आर पॉइंट है जिसका नाम रख लिया गया P कोई पॉइंट पी है जहां पर हमें इलेक्ट्रिक फिल्ड की वैलू फाइन करनी यह जो दोनों एंडिंस में जितना काम करना होगा इतना तो करना ही होगा कि सबसे पहले एक पॉइंट्ट चार्ज लिया जाएगा क्योंकि पोईंट ओपे रखा हुआ है अब उसके बाद क्या होगा इससे धिस्टेंस पर कोई पॉइंट पीने जहां पर हमें इलेक्ट्रिक फेल्ड की वैलू कलकुलेट कर लियों तो यह तो यह कोई और आर रेडियस का ही एक इस प्रकार से स्फेर ड्रॉ कर लिया जाए अगर आर रेडियस का ही अगर कोई एक स्फेर ड्रॉ कर लिया जाए इस प्रकार से तो यह सरकील ही नहीं है स्फेयर है स्फेयर का मतलब यह क्या हुआ पूरा इस प्रकार से गोल है कोई खोखला गेंद है प्लास्टिक का बड़ा सा तो इस प्रकार से इसके सेंटर पे तो यह प्लस क्यू चार्ज प्लेस कर दिया गया जो की पॉइंट ओपर है अब उसके तो इससे आर दूरी पर आर डिस्टेंस पर कोई पॉइंट पी है तो पी पर जितना भी इलेक्ट्रिक फिल्ड होगा इस आर डिस्टेंस इसके चारो जितना भी आर डिस्टेंस पर जो भी पॉइंट्स पर रहोंगे सब पॉइंट्स पर इलेक्ट्रिक फिल्ड की वालू से तुसेम है उसे बना लिया गया एक स्फेरिकल फॉर्म में और जिसे कहा जाएगा गॉजियन सर्फेस और इसे डॉटेड लाइन से रिप्रेजेंट कर दिए यह दिख रहा है सर्किल की तरह बाकि यह है चारों तरफ इस प्रकार से अब बीच में सेंटर पे इस स्फेर के भी रख सकते हैं मेडियम में रखेंगे तो एपसॉल्यूट पर तो पर्मिटिवीटी की वैलू होगी मेडियम के लिए एपसाइलन और अगर फ्री स्पेस में रिख देते हैं तो पर्मिटिवीटी की वैलू हो जाएगी एपसाइलन नॉट तो वी हैब तो डिटर्मीन इल अब हम जानते हैं क्या जानते हैं कि electric field due to point charge is radial तो electric field point charge की वज़े से क्या होगा चारो और उसके बराबर होगा radial के form radial form में होगा and magnitude is same at all points और इसका magnitude हर point पे same होगा जैसे कोई यही था point charge इसके 4 और अगर r distance पे देखा जाए तो जितना भी points होगे r distance पे इस center से r distance पे जितने भी points होगे सब पे electric field का magnitude same to same ही होगा यही बात कही गई है magnitude is same at all point at equal distance from o so we can choose spherical surface of radius r from center o known as gaussian surface और इस surface को इसकी बात किये इसे कह लिया गया gaussian surface यह हो गया gaussian surface इतनी बात लिखके अब हमें क्या करना इस gaussian surface की वज़े से enclosed charge है और उसके लिए हमें find करना electric flux की value तो electric flux के लिए अगर formula शुरू करें तो electric flux की value होती कितनी है तो electric flux electric flux को represent करें तो phi से और electric flux है तो यह हो गया phi e is equal to surface integral of vector e और यह हो गया vector ds तो यह हो गया surface integral किसके लिए electric field के लिए यह formula हम लोग पढ़ चुके है अब इसमें अगर value रखें तो e dot ds vector e dot vector ds की value होगी e cos theta e ds cos theta यह होगी जाएगा e ds cos theta अब हमें चाहिए cos theta की वागी तो अब यह जब point charge plus q यहां रख दिया गया center पे point charge plus q जब इसके center पे place कर दिया गया तो अब यहां से जो electric field की value होगी इधर की ओर emit होगी normal surface से देखें अगर तो electric field lines यह होगी अब क्या किया जाएगा Gaussian surface पूरे Gaussian surface के लिए electric field lines number of total electric field flux होता क्या total number of lines यह total number of electric field line passing through given surface तो Gaussian surface के तो जीतना भी electric field line pass हो रहा होगा उसे calculate कर लेंगे वही flux हो जाएगा तो Gaussian surface पे छोटा सा segment छोटा सा पार्ट यहां माल लिए काट लिए और इसकी वज़े से इस छोटे से पार्ट में हम लोग find कर लेंगे कि electric flux की क्या value है तो इसका integration करके पूरा Gaussian surface अर्थाथ पूरे इस फेयर के थुरू जो electric flux है उसकी value निकाले जा सकती है तो यह जो surface है कटा हुआ भाग है इससे माल लिए गया इसका जो surface area यह हो गया ds तो किसी भी surface area से जो उसका area vector होता है वह था उसके perpendicular तो यह सफेयर का कटा हुआ भाग था माल लिए गया यह स्फेयर है छोटा सा इसका area हो गया ds तो इसका जो area vector होगा वह गया इसके perpendicular तो इसके perpendicular area vector बना है तो यह यह इधर ही बन रहा यह वेक्टर डियस तो दोनों के बीच का जो angle है theta is equal to 0 degree हो गया तो यही चीज यहां सब अप्लाई कर दें तो यह क्या होगा यह हो गया surface integral e into ds और यह हो गया cos theta था यह हो गया cos 0 की वालू हो गई 1 cos 0 की वालू 1 हो गई तो यह बचा surface integral e into ds या e को बाहर लेख लें अगर तो यह बचा ds यानि पूरे surface का surface integral करें पूरे surface को अगर जोड़ दें तो किसी भी किसी भी sphere का जो total surface area होता है वह होता है 4 pi r square तो Gaussian surface का भी जो एरिया होगा वह जागा 4 pi और यह radius से smaller तो यह जागा 4 pi r square तो इसकी वालू हो गई e into यह हो गया 4 pi r square अब गॉसला का अगर यह केवाल यह तिनी एडिंग रहती कि electric field due to a point charge तो यहां तक तो करते ही अब हमें electric field की वैलू चाहिए तो अब इसके लिए क्या करें flux के लिए एक और formula में पता है गॉसला के अकॉर्डिंग तो ग्लास गॉसला के अकॉर्डिंग होता है किसी भी enclosed surface area के थ्रू जो टूटल इलेक्रिक फ्लक्स होगा वोगा 1 बाइपसाइलन नौट टाइम साफ टूटल चार्ज किसी भी 3D सेप में जो भी enclosed चार्ज रहेगा तो उस area का जो टूटल फ्लक्स होगा वोगा 1 बाइपसाइलन नौट टाइम साफ टूटल इन्क्लोजड चार्ज तो यह होता है flux की वैलू कितनी होती है flux की वैलू होती है 5 is equal to होता है q by epsilon नौट या कहले ले 1 by epsilon not into q तो दोनों values तो flux की हैं दोनों को equate कर दें सो दोनों को equate कर दिये तो यह हो गया इंटू 4 by r square यह इधर रख दें 5e यह भी था electric flux यह भी electric flux दोनों की वैलू यहां वह रख दें तो q by यहां भी रखते हैं तो यह हो जागा q by epsilon not 5 की जगह हो जागा q by epsilon not is equal to into 4 pi r square यह लिख ले पाले into 4 pi r square is equal to q by epsilon not तो अगर electric field की value अगर find करना तो कितना हो जागा is equal to हो जागा यह सोब अपॉन में चला जाएगा तो q by epsilon not into यह अपॉन में चला गया 1 by 4 pi r square यहां फिर लिख सकते हैं is equal to यह ही लिखते हैं is equal to is equal to 1 by 4 pi epsilon not एक साथ लिख लिख लिए 1 by 4 pi epsilon not into q by r square तो electric field की value हमें मिल गई कि electric field due to a point charge होगा कितना तो electric field due to a point charge अब हमें मिल गया is equal to 1 by 4 pi epsilon not q by r square अब अगर electric field due to a point charge find करना होता तो इतने से ही काम चल जागा अगर अब उपर वाली heading है जिसका नाम है deduction of या derivation of Coulomb's law from gauss law तो इतना तो करेंगे अब मान लिया गया कि कोई भी test charge है जिसे रखा गया है point p पर point p पर कोई test charge है पर इच्छड आविस है तेस्ट चार्ज को रिप्रेजेंट करते हैं q naught से let test charge let test charge q naught is placed is placed is placed at point p तो point p पर test charge रख दिया गया अगर test charge रख दिया गया तो electric field intensity की value होती क्या electric field intensity की value किसी भी परिच्छाण आविस पर test charge पे होती है f by q naught per unit positive test charge पे जितना भी force लग रहा होगा उसे कहा जाएगा electric field intensity तो अगर यहां से f की value find करें तो f बरावर हो जाएगा f बरावर cross multiply यह हो गया e into q naught और e की value electric field intensity की value point charge की वाज़े से हम लोग find कर चुके हैं कितनी वाल्य वाल्य फोर पाइपसाइलन नौट q into q naught by r square और यही होता है कुलम्स ला दो charges के बीच में लगने वाला force क्या होता है 1 by 4 पाइपसाइलन नौट into q into q naught by r square अगर इसे vector form में लिखें तो vector form में भी लिख सकते हैं से vector f is equal to 1 by 4 पाइपसाइलन नौट into q into q naught by r square into योग्या आर कैप तो यह था इतना इता डिटक्सान आफ कुलम्स ला फ्रॉम गॉसला या फिर एलेक्ट्रिक फिल्ड ड्यू टू पॉइंट चाज अगर इसे एक्जाम में आता है आपको तो इतना लिख क्या ना होगा तो मि इतने दोस्तों अगले वीडियो में थैंक्स फ़ॉचिंग